Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys, आज हम डिस्कस करेंगे Mediterranean Sea. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। 21 कंट्रीज की बाउंड्री टच करती है Mediterranean Sea को, तीन कॉन्टिनेंट्स टच करते हैं, तो काफ़ी डिटेल में हम इस टॉपिक को कवर करेंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, Mediterranean Sea कौन से ओशियन का पार्ट है? Atlantic Ocean का। और Atlantic Ocean को कौन सा स्टेट कनेक्ट करता है? जिब्राल्टर स्टेट। और जिब्राल्टर स्टेट के ठीक नॉर्थ में आपको देखने को मिलेगा स्पेन, साउथ में आपको देखने को मिलेगा मोरक्को। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि नॉर्थ में है यूरोप एंड साउथ में है अफ्रीका। 14 किलोमीटर की वाइड स्ट्रिप है और एग्जैक्टली Mediterranean Sea को अगर हम मैप के थ्रू समझें तो नॉर्थ में यूरोप है और साउथ में नॉर्थन अफ्रीकन कंट्रीज और ईस्ट में है एशियन कंट्रीज। तो इनको हम ट्रिक वाइज याद रखेंगे तभी आपको अच्छे से याद होगी। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेते हैं मैप में ही। अब देखो, ये आपको रीजन देखने को मिल रहा है टर्की वाला, इसको हम बोलते हैं Anatolia, और ये वाला जो रीजन है इसको हम बोलते हैं Levant. तो ये कुछ पॉइंट हैं जो आपने याद रखने हैं। और अगर हम ग्लोबल ओशियन सरफेस की बात करें तो Mediterranean Sea कितना एरिया ऑक्यूपाई करता है? 0.7%। अब देखिए यहाँ पर कंट्रीज देख लेते हैं जिन कंट्रीज के बॉर्डर टच करते हैं Mediterranean Sea को। अल्बेनिया है, अल्जीरिया है, Bosnia Herzegovina, Croatia, Cyprus, Egypt, France, Greece, Israel, Italy, Lebanon, Libya, Malta, Monaco, Montenegro, Morocco, Slovenia and Tunisia. तो इनको हम ट्रिक वाइज याद करेंगे, ऐसे तो हमें याद नहीं होगी। तो हम यहाँ पर कॉन्टिनेंट वाइज देखेंगे सबसे पहले। तो अफ्रीकन कंट्रीज कौन सी हैं? Algeria, Egypt, Libya, Morocco and Tunisia. इसको हम दो ट्रिक से याद कर सकते हैं। एक है माल्टी, एम से हो गया मोरक्को, ए से हो गया अल्जीरिया, एल से हो गया लीबिया और टी से हो गया तुनीशिया और ई से हो गया इजिप्ट। और एक ट्रिक है जो आपने याद रखनी है, metal, Morocco, Egypt, Tunisia, Algeria, Libya. आप यहाँ पर जो ट्रिक आपको अच्छी लगे उस ट्रिक के अकॉर्डिंग आप इसको याद कर सकते हो। देखो, ट्रिक के साथ साथ जब हम मैप में देखते हैं ना तब हमें अच्छे से याद हो जाता है। दो तीन बार आप मैप में देखना, उसके बाद आप ट्रिक को पढ़ना तो आपको याद हो जाएगा। मोरक्को, अल्जीरिया, लीबिया, इजिप्ट और तुनीशिया। यहाँ पर आपको तुनीशिया देखने को मिलेगा। उसके बाद एशियन कंट्रीज देख लेते हैं, इसराइल, लेबनान, सीरिया, टर्की। अब यहाँ पर कई बुक्स में आपको पैलेस्टीन भी देखने को मिलेगा, लेकिन बहुत सारी बुक्स और साइट पर आपको इसराइल ही देखने को मिलेगा। तो ट्रिक है list, Lebanon, Israel, Syria, Turkey. तो यहाँ आप कंट्रीज भी देख सकते हो, Turkey, Syria, Israel and Lebanon.
उसके बाद यूरोपियन कंट्रीज़, अब देखो यूरोपियन कंट्रीज़ बहुत सारी हैं और इनकी ट्रिक भी हम काफ़ी अच्छे से समझेंगे। तो एक बार यहाँ पर ट्रिक देख लेते हैं। ग्रीस एंड बोस्निया में फैसिज्म है। अब यहाँ पर हर्ज़ेगोविना एंड मैंने बोस्निया को अलग कर दिया, लेकिन अलग नहीं है, इसको आपने बस इस ट्रिक के अकॉर्डिंग समझना है और दो तरह से आप इस ट्रिक को याद कर सकते हो, मैं आपको बताऊंगा। अभी के लिए यहाँ आप देखिए ग्रीस हम याद कर सकते हैं, बोस्निया इजी है, कंट्री आ गई ट्रिक में। और मे में आपने जस्ट यहाँ पर एम को देखना है, Malta and Montenegro. And fascism में अगर हम देखें तो फ्रांस है, अल्बेनिया है, स्पेन है, क्रोएशिया है, साइप्रस है, इटली है, स्लोवेनिया है एंड मोनाको है। उसके बाद यहाँ पर ऐसे हम हर्ज़ेगोविना देख सकते हैं। वैसे हम बोस्निया एक ही कंट्री है, बोस्निया एंड हर्ज़ेगोविना, इसको आप एक भी कर सकते हो और सेपरेट भी कर सकते हो। अब आप इसको दो तरह से याद कर सकते हो, बोस्निया में फैसिज्म है जी, ठीक है जी, जैसे भी आप इसको याद कर सकते हो या फिर ऐसे भी कर सकते हो, ग्रीस एंड बोस्निया में फैसिज्म है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कौन-कौन से सी हैं। अच्छा, अब आपने जैसे ही आपको पीडीएफ मिलेगी Telegram Channel पर, ये जितने भी मैंने आपको कंट्रीज़ बताई हैं ना यूरोप में, ये एक बार आपने देखनी है अच्छे से। जब आप कंट्रीज़ को देखोगे तो आपको याद हो जाएंगे कंट्रीज़। उसके बाद हम देख लेते हैं जो हमने सीज याद रखने हैं, जैसे बेलेरिक सी है, टेरेनियन सी है, आयोनियन सी है, एड्रियाटिक सी है, एजियन सी है, हमने प्रीवियस सेशन में ही पढ़ा था, ब्लैक सी जहां मैंने आपको डिस्कस करवाया था, सी ऑफ क्रेट है और एल्बोरन सी है। तो ये हमारे टोटल एट सी हैं जो हमने Mediterranean Sea के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखने हैं। Balearic Sea, Adriatic Sea, Tyrrhenian Sea and Ligurian Sea, Aegean Sea, Ionian Sea and Sea of Crete and Alboran Sea. यहाँ हमने सभी के सभी सी देख लिए, एक यहाँ पर लिगुरियन सी रह गया था, ठीक है। ये सभी सी की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, यहाँ पर आपने इनके स्टेट्स नहीं याद करने, जो स्टेट्स कनेक्ट कर रहे हैं इनसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, जस्ट आपने इनके सी की लोकेशंस आपको पता होनी चाहिए। जस्ट आप यहाँ पर थोड़ा सा देख सकते हैं मैप के पॉइंट ऑफ व्यू से, नहीं तो लोकेशन भी इतनी नहीं पूछी जाती। आपको यहाँ पर जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आएंगे ना, उसमें बस ये पूछा जाएगा कि Mediterranean Sea में कौन-कौन से सी पार्ट हैं, जैसे बेलेरिक सी हो गया, एड्रियाटिक सी हो गया, तो इस तरह से आपसे पूछा जा सकता है। तो ट्रिक है बैट ला इसका, जैसे हम बचपन में क्रिकेट खेलते थे ना, तो हम बोलते थे बैट ला इसका, अब मैं रन बनाऊंगा, तो आप इसके थ्रू याद कर सकते हो और बहुत इजी सी ट्रिक है। और जस्ट आपने यहाँ पर इस ट्रिक के थ्रू याद करना है Balearic Sea, Adriatic Sea, Tyrrhenian Sea and Ligurian Sea, Aegean Sea, Ionian Sea, Sea of Crete and Alboran Sea. तो यहाँ पर होपफुली मैंने सबके यहाँ पर नाम सही लिया हूँ, और अगर गलती से किसी के भी नाम गलत लिया हूँ तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, एक बार आप गूगल कर लेना।
और देखिए यहाँ पर आपने एक बार इसको रिवीजन भी कर लेना है इस मैप के थ्रू। जैसे मैं आपको पीडीएफ शेयर करूँगा तो आपने सभी के सभी ये जो मैंने आपको सी बताए हैं इनको आपने रिवाइज करना है। और अब करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेते हैं जो इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है। तो आपने जस्ट ये पॉइंट याद रखना है, Barcelona convention for the protection of the marine environment and the coastal region of the Mediterranean and its protocol. And ये जो है ना यूरो मेडिटेरियन पार्टनरशिप, अब जस्ट ये बेसिकली काम क्या करती है, देखो मेडिटे जो Mediterranean Sea है इसको बेसिकली इसका इकोसिस्टम अच्छा रहे इसके लिए बेसिकली ये काम करती है। और जो हमारा यहाँ पर ओरिजन इनिशिएटिव है और ये कैरो 2006 में हुआ था, इसका मेन मोटिव था कि यहाँ पर पॉल्यूशन कम से कम हो। वैसे तो ये टॉपिक एनवायरनमेंट में काफ़ी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, जस्ट आपको यहाँ पर थोड़ा सा कॉपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से पता होना चाहिए। समटाइम्स क्या होता है कि जब स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आते हैं ना तो हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपने जस्ट यहाँ पर इनके नेम याद रखने हैं, डिटेल में हम फिर कभी एनवायरनमेंट में इनको डिस्कस करेंगे, अभी के लिए जस्ट आपने यहाँ पर नेम याद रखने हैं। और एक ये मैप बहुत इंपॉर्टेंट है, कैस्पियन मेडिटेरियन ऑयल पाइपलाइन। अब यहाँ पर लोकेशन आपने याद रखनी है बाकू, जो कि अजरबैजान में है, और एग्जैक्टली ये कनेक्ट कर रही है सीहान। सीहान कहाँ पर है? टर्की में। और ये कितना एग्जैक्टली आपको पाइपलाइन देखने को मिलेगी, 1760 किलोमीटर। और विकीपीडिया पे ये आपको 1768 किलोमीटर है, तो अप्रोक्सीमेटली आप यहाँ पर याद कर सकते हो। और एक दिन में यहाँ पर हम कितना कैपेसिटी देख सकते हैं, तो 1 मिलियन बैरल पर डे हम यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इम्पॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एग्जैक्टली लोकेशन आपसे पूछी जा सकती है कि कहाँ से कहाँ तक है, और पर डे की कैपेसिटी पूछी जा सकती है। 2005 से फंक्शनिंग में है तो इम्पॉर्टेंट हो जाएगी कैस्पियन मेडिटेरियन ऑयल पाइपलाइन। तो आज के सेशन में इतना ही, और जितनी हमने ट्रिक्स डिस्कस करी इनको एक दो बार अच्छे से देखिएगा, और मैप के साथ साथ अगर आप देखोगे तो आपको काफ़ी लंबे समय तक याद रहेंगी। तो चलिए फिर कभी अगले सेशन में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।